Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे difference in invention and innovation की अंतर होता है Invention और Innovation के अंदर, मतलब आविष्कार करना और कुछ नव प्रवर्तन करना या नवाचार करना। तो नेक्स्ट आप देखते हैं, ये कुछ बेसिस है जिसके अकॉर्डिंग इन दोनों के बीच में हम डिफरेंस देखेंगे कि दोनों का मीनिंग क्या होता है, what is it, कि ये क्या होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट क्या, स्किल रिक्वायर्ड होती है, कैसे ये ऑक्योर होता है, इनका कंसर्न, एक्टिविटी और एग्जाम्पल। अब इन सभी को देखने से पहले पहले समझते हैं कि Invention क्या होता है और Innovation क्या होता है, फिर बेसिस पे इन दोनों के बीच में डिफरेंस को देखेंगे। और Innovation और Entrepreneurship से रिलेटेड डिफरेंट वीडियोस देखने के लिए आप कॉर्नर आई बटन पर क्लिक करके इसकी Playlist में डिफरेंट टॉपिक पे वीडियो देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में भी मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के Playlist का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक्स भी अवेलेबल है, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ Like कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। अब देखते हैं Invention क्या होता है। फर्स्ट आता है what is invention. Invention है कि आविष्कार करना, तो ये डिफाइन करता है कि हम कुछ क्रिएट कर रहे हैं, डिज़ाइन कर रहे हैं, डिस्कवर कर रहे हैं डिवाइस को, मेथड को, प्रोसेस को, जो कि पहले कभी भी नहीं थी, हम उसमें कुछ नया चेंज कर रहे हैं। साइंटिफिक आइडियाज़ होते हैं, रिसर्च और एक्सपेरिमेंट के थ्रू इनको हम टेंजिबल प्रोजेक्ट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। प्रोडक्ट को कैसे बनाया जाए उसकी नई प्रोसेस देख सकते हैं और जो भी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो Invention के लिए पेटेंट करवा सकते हैं, सिक्योरिटीज़ करवा सकते हैं, या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं, जो कि जिस भी पर्सन ने किसी भी चीज़ को इन्वेंट किया है उसके पास ये राइट्स होते हैं कि वो किसी और को अपने राइट्स दे सकता है। मतलब कोई कंपनी चाहती कि वैसे ही सेम प्रोडक्ट बनाए तो उसको उससे परमिशन लेनी होगी और उसका कुछ प्रॉफिट अमाउंट उसको देना होगा। ये बहुत सारे डिफरेंट कंट्रीज़ के डिफरेंट रूल है इन्वेंशंस के। तो Invention का एग्जाम्पल कि जैसे लाइट का बल्ब जो कि थॉमस एडिसन ने इन्वेंट किया था, वैसे ही आईफोन। तो आईफोन सिर्फ एप्पल कंपनी ही बनाती है, कोई भी वैसा सॉफ्टवेयर हो वैसे टेक्नोलॉजी को यूज़ नहीं कर सकते। तो ये क्या है, Invention से वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट या प्रोसेस को उन्होंने नई तरीक़ों से डिस्कवर किया, इन्वेंट किया, बहुत सारे रिसर्च एक्सपेरिमेंट के बाद, वो होती है Invention. नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Innovation. Innovation का मतलब होता है कि जो भी आइडिया है उसको रियलिटी में लाना, मतलब आपके माइंड में कोई आइडिया आया, आप उसको रियलिटी में लेके आते हैं। तो ये कोई प्रोडक्ट भी हो सकता है, सर्विसेज भी हो सकती है कि कस्टमर्स की नीड को कैसे फुलफ़िल किया जाए। तो Innovation में किसी भी आइडिया को रियलिटी में कन्वर्ट करते हैं कि कुछ ऐसा डिस्कवर करना कि जो कि आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज में वैल्यू को ऐड करते हैं, कि कस्टमर्स की नीड को सेटिस्फाइड करना है, कुछ भी नया इंट्रोड्यूस करना है मार्केट में, फुलफिल करना है कस्टमर्स की नीड को, उनको बेटर प्रोडक्ट और सर्विसेज को डिलीवर करना है।
तो Innovation इंट्रोड्यूस किया जाता है कि कैसे नए प्रोडक्ट को डेवलप किया जाए, उसकी प्रोसेस को, टेक्नोलॉजी को, सर्विसेज को रीडिज़ाइन किया जाए, किसी भी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के सॉल्यूशंस में क्या चेंजेस कर सकते हैं, मतलब कोई प्रॉब्लम है उसका क्या सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो Innovation का मतलब होता है हम किसी भी चीज़ में कोई भी चेंज कर देते हैं, मतलब हमने पैकेजिंग में ही चेंज कर दिया, पहले सिलेंड्रिकल था अब रेक्टेंगल कर दिया, तो ये भी क्या होता है, Innovation होता है। इसका कलर चेंज कर दिया, तो वो सब क्या होती है, Innovation. पर इन्वेंट करना मतलब कि कुछ आपने डिस्कवर करके, रिसर्च करके, एक्सपेरिमेंट करके कुछ यूनिक बनाया, इन्वेंट किया है जो कि अभी तक नहीं था, और तो आप Invention को Innovation में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आप देखते हैं कि difference between innovation and invention. तो ये कुछ बेसिस थे जो कि हमने पहले भी देखे थे, मीनिंग की what is it, concept, skill, secure, concern, activity, example. अब इन सभी को हम वन बाय वन इन दोनों के बीच में डिफरेंस के साथ देखते हैं। तो फर्स्ट आता है मीनिंग Invention. Invention जब होता है जब किसी भी आइडिया, प्रोडक्ट या प्रोसेस के लिए आपने कभी पहले वैसा नहीं किया होगा, मतलब कुछ इन्वेंट किया। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, तो पहले कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, इलेक्ट्रिक कार, ये सारी चीज़ें नहीं होती थी, तो ये क्या होता है, Invention. फिर नेक्स्ट आता है Innovation. Innovation होता है कि सिंपली हमारे पास कोई आइडिया आया है, उसको हम फर्स्ट टाइम हमारे प्रोडक्ट और सर्विसेज में अप्लाई करते हैं, तो वो होती है Innovation. जैसे कि प्रोडक्ट के डिज़ाइन में चेंज कर दिया, प्रोडक्ट के कलर में चेंज कर दिया, प्रोडक्ट में कुछ नया फीचर्स दे दिया, तो ये क्या होगा, Innovation. नेक्स्ट आता है what is it. Invention होता है उसका मतलब होता है क्रिएशन ऑफ न्यू प्रोडक्ट, कि हम किसी नए प्रोडक्ट को क्रिएट कर रहे हैं। आईफोन तो उन्होंने मोबाइल फ़ोन में एक नया तरीके का आईफोन निकाला जो हाई क्वालिटी, हाई टेक्नोलॉजी के साथ, हाई सॉफ्टवेयर के साथ आपको मिलते हैं। वहीं Innovation के आप जो ऑलरेडी है, एग्जिस्टिंग अवेलेबल है, उस वैल्यू को ऐड करें। फॉर एग्जांपल कि जो एंड्रॉइड्स के मोबाइल फ़ोन सभी कंपनीज निकालती हैं, पर सभी कंपनीज कुछ कैमरा क्वालिटीज़ अच्छे दे देती है, कुछ सॉफ्टवेयर में चेंज कर देती है, कुछ स्टोरेज में, तो वो डिफरेंट तरीके से Innovation करती है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है। Invention मतलब आपने कुछ नया ही इन्वेंट कर दिया है और Innovation आप उसी में कुछ चेंज कर रहे हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कॉन्सेप्ट। जो Invention होता है वो एक ओरिजिनल आइडिया का होता है और थ्योरी पे काम किया जाता है। Innovation में हम किसी भी आइडिया को प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करते हैं कि कुछ नया करें। मतलब Invention में हमको कुछ ओरिजिनल आइडिया था, मतलब जो आपको थ्योरी से या फिर कुछ नई रिसर्च करने से आया है उसको आप करते हैं। पर Innovation में आप ऐसे ही बैठे हैं, कुछ भी आपके माइंड में कोई सा आइडिया आया, आप उसको इम्प्लीमेंट कर देते हैं, तो वो होता है Innovation. नेक्स्ट आता है स्किल रिक्वायर्ड। जो Invention होता है आपको साइंटिफिक स्किल्स आनी चाहिए, फॉर एग्जांपल एडम ने बल्ब को इन्वेंट किया, वो साइंटिस्ट थे तो उनको पूरा साइंस का नॉलेज था, फिज़िक्स अच्छे से आता होगा उनको, जो भी थ्योरीज उन अप्लीकेबल थी इन्वेंट करने के लिए वो सारी उनके अंदर थी। तो इसलिए आपको साइंटिफिक स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है, रिसर्च एक्सपेरिमेंट करना। वहीं नेक्स्ट Innovation में आपको मार्केटिंग, टेक्निकल और स्ट्रेटेजिक स्किल, मतलब आपको आपके प्रोडक्ट को कैसे प्रमोट करना है उससे रिलेटेड कुछ भी Innovation करना है कि आप प्रमोशन के तरीके में कुछ चेंज कर सकते हैं, आपकी प्रोडक्शन की स्ट्रेटेजीज हो सकती है, टेक्नोलॉजी, मार्केटिंग करने की स्ट्रेटजीज हो, वो सारी स्किल्स ज़रूरी होती है Innovation. नेक्स्ट होता है ऑक्योर व्हेन. जो Invention होता है उसमें नए आइडियाज़ पे आप कोई भी साइंटिस्ट स्ट्रिक्टली वर्क करता है तब Invention होती है। वहीं जो Innovation होता है वो किसी भी प्रोडक्ट के बारे में कोई भी फील करता है कि उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट होना चाहिए जो भी एग्जिस्टिंग अवेलेबल प्रोडक्ट है, तो उसमें आप कुछ Innovation कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि आपने देखा होगा जो पेन वो नॉर्मली आते थे, पहले रिफ़िल डलती थी, फिर वो दो तीन रुपये वाले पेन आने लग गए जहाँ पे आपको रिफ़िल ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। जो रिफ़िल वाला आता था वो फाइव टू टेन रुपीज़ का महंगा, तो उन्होंने दो से तीन रुपये का सस्ता पेन निकाला जिसको कि आप यूज़ एंड थ्रो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, Innovation. फिर नेक्स्ट इसमें ही और Innovation आए कि आप बहुत सारे कलर्स वाली रिफ़िल आप ऊपर से क्लिक करेंगे तो आप चूज़ कर सकते हैं आपको कौन सा कलर, तो इसमें बहुत सारे मतलब फाइव टू सिक्स कलर्स आपको वन पेन में मिल जाते हैं। तो ये सब क्या हो गई, Innovation. नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कंसर्न विथ। जो Invention होती है वो किसी भी सिंगल प्रोडक्ट या प्रोसेस में होती है कि आप किसी एक चीज़ में ही Invention कर सकते हैं, बल्कि जो Innovation होता है वो कॉम्बिनेशन होता है कि आप प्रोडक्ट में भी कुछ चेंज कर सकते हैं, उसकी प्रोसेस में भी चेंज कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग की सेल्स में भी चेंज कर सकते हैं, मार्केटिंग में चेंज कर सकते हैं। तो Innovation जो होता है वो कॉम्बिनेशन होता है सारी चीज़ों का। नेक्स्ट आता है एक्टिविटी। जो Invention होता है वो लिमिटेड रहता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट तक, कि उसमें रिसर्च होती है, एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, तब कुछ Invention होती है। वहीं जो Innovation होता है वो स्प्रेड होता है ऑर्गेनाइजेशन के बाहर भी, आप मार्केटिंग कर रहे हैं, इंटरनेशनल मार्केट में जा रहे हैं, मतलब आप के पास बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं जहाँ पे आप काम कर सकते हैं। किसी बिजनेस की बात करें तो इसमें ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट हो गया, मार्केटिंग, प्रोडक्शन, ऑपरेशन, तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं और आप Invention में कम इन्वॉल्व होती है और Innovation में बहुत ज़्यादा होती है। नेक्स्ट लास्ट आता है इसके एग्जाम्पल। जो Invention होता है like printing press, electronic, telephone, ये सब क्या है, Invention है कि किसी ने इन्वेंट किया इन सारी चीज़ों को। Innovation हो गया कि iPhone, tablet, flat screen TV, मतलब आप सेम ही चीज़ में कुछ भी इनोवेटिव कर रहे हैं, मतलब स्क्रीन में चेंजेस, मोबाइल फ़ोन भी फोल्डिंग वाले जो कि ऊपर से फोल्ड हो सकते हैं और साइड से फोल्ड हो सकते हैं, तो ये सब क्या हो गया, Innovation. Invention में नई नई चीज़ों को लेके आए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गए, सोलर सिस्टम्स हो गए, ये सब क्या हो गई, Invention.
तो difference between invention and innovation के इस वीडियो में आपने पढ़ा डिफरेंट बेसिस पे इन दोनों के बीच में difference, meaning what is it, concept, skills, occur, concern, activity, example. Video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.